unnao रेप पीड़िता के वकील की हालत बिगड़ गई है। वकील महेंद्र सिंह को फिलहाल लोहिया संस्थान में भर्ती कराया गया है, जहां दिल्ली पुलिस की सुरक्षा में उन्हें लोहिया संस्थान में भर्ती कराया गया। तो लोहिया संस्थान के न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट में भर्ती कराया गया है। दरअसल आपको बता दें कि सड़क हादसे में पीड़ित के साथ वकील घायल हो गए थे। रायबरेली जाते वक्त उनका एक्सीडेंट हुआ था, लेकिन फिलहाल जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक हालत फिलहाल सही नहीं है और उसी के चलते फिलहाल उन्हें लोहिया संस्थान में भर्ती कराया गया है। और गगन मिश्रा हमारे साथ सहयोगी ज्यादा जानकारी के लिए जुड़ गए हैं। गगन, अभी क्या जानकारी वहां से मिल रही है, क्या कहा जा रहा है कि स्थिति अभी कैसी है?
देखिए, देर रात 11 बजे उन्हें लोहिया संस्थान लेके आया गया है पूरी दिल्ली पुलिस की सुरक्षा में। फिलहाल उनकी स्थिति काफ़ी गंभीर बनी हुई है, उन्हें इमरजेंसी वार्ड में भर्ती कराया गया है जो न्यूरोलॉजी विभाग के अंतर्गत आता है।
हम्म।
आज एस एस त्रिपाठी डॉक्टर हैं, उनके निगरानी में उनका इलाज चल रहा है, लेकिन डॉक्टरों का साफ तौर पर कहना है कि उनकी जो हालत है वो काफ़ी गंभीर है, क्योंकि एम्स में उनका इतने दिनों से इलाज चल रहा था और लगातार उनकी जो स्थिति थी वो बिगड़ती जा रही थी। उसी के चलते अब उन्हें लखनऊ के लोहिया आयुर्विज्ञान संस्थान लाया गया, जहां पर उनकी दो डॉक्टर की निगरानी में इलाज चल रहा है, जिसमें एस एस त्रिपाठी डॉक्टर मुख्य रूप से उनको देख रहे हैं। फिलहाल उनकी स्थिति अभी फिलहाल गंभीर बनी हुई है।
क्या दिक्कत बताई जा रही है गगन अभी, जिसको लगातार जो डॉक्टर्स हैं वो देख रहे हैं, जांच रहे हैं और इलाज जारी है? और जैसा कि पहले जब बातचीत हुई तो उसमें कहा जा रहा था कि 24 घंटे का जो वक्त है वो काफी क्रिटिकल होने वाला है, तो अभी कुछ जांच के बाद कुछ वक्त यहाँ पर दिया गया है, बतलाया गया है कि कितना समय लगेगा स्थिति को नियंत्रण में लाने में।
और देखिए, जब 28 जुलाई को दुर्घटना में दोनों लोग घायल होते हैं, जिसमें रेप पीड़िता और वकील महेंद्र सिंह दोनों घायल होते हैं, तब से उनका एम्स में इलाज चल रहा था।
हम्म।
जो उन्नाव पीड़िता था उसका लखनऊ में इलाज चल रहा था और महेंद्र सिंह का मेडिकल कॉलेज में। लेकिन सरकार के हस्तक्षेप के बाद उन दोनों को दिल्ली के एम्स में भर्ती कराया गया, जिसमें उन्नाव पीड़िता की तो तबीयत में थोड़ा सुधार आया, लेकिन महेंद्र सिंह की तबीयत में लगातार उतार चढ़ाव देखने को मिल रहे थे, जिसके चलते डॉक्टर कभी भी उनको साफ तौर पर क्लीन चिट नहीं दे रहे थे कि उनकी तबीयत अब सही हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब पिछले दो दिनों से उनकी तबीयत में ज़्यादा उतार चढ़ाव आने लगा, उसके बाद डॉक्टरों ने उन्हें यहाँ से एम्स से ले जाने की सलाह दी, जिसके बाद कल जब देर रात उनकी ज़्यादा गंभीर हालत हुई तभी उनको यहाँ पर एम्बुलेंस से लाया गया और भर्ती कराया गया।
जी।
फिलहाल डॉक्टर का कहना है कि उनके क्योंकि दिमाग में बहुत ही ज़्यादा गंभीर चोटें आई हैं, जिसके चलते उनका इलाज आसानी से संभव नहीं हो पा रहा है। इसी के चलते डॉक्टर उन्हें अभी फिलहाल 24 घंटे अपने ऑब्जर्वेशन में रखेंगे और किसी भी प्रकार से कोई भी ऐसे अभी बुलेटिन नहीं जारी किया गया है कि उनकी तबीयत में सुधार आ रहा है या गंभीर है। फिलहाल डॉक्टरों ने 24 घंटे का एक हिदायत दी है कि चौबीस घंटे में अगर उनकी स्थिति में सुधार आता है तो ठीक है, नहीं तो इनको शायद यहाँ से भी रेफर किया जाए।
बिल्कुल, कोई जानकारी अभी क्या फिर गगन कहाँ और रेफर किया जा सकता है, क्योंकि एम्स से तो लोहिया संस्थान ले आया गया है, लेकिन क्या अब लोहिया संस्थान से कहाँ ले आया जाएगा? जिस तरह से आप बता रहे हैं कि सिचुएशन जो है वो क्रिटिकल हो जाएगी अगर तो।
देखिए, फिलहाल अभी लोहिया आयुर्विज्ञान संस्थान में उनका इलाज किया जा रहा है, क्योंकि अभी इमरजेंसी वार्ड में है, क्योंकि देर रात आए थे, देर रात में अभी जो इमरजेंसी में जो डॉक्टर तैनात रहते हैं फिलहाल वही देख रेख कर रहे हैं। अभी जो न्यूरोलॉजिस्ट विभाग के हेड होंगे वो आएंगे, उनको देखेंगे, अगर उनकी जो स्थिति है वो स्टेबल होने लायक होगी तो उन्हें लोहिया आयुर्विज्ञान में ही रखा जाएगा, नहीं तो उन्हें जब डॉक्टर की सलाह जो भी हॉस्पिटल में होगी, फिलहाल अभी तो सलाह नहीं दी गई क्योंकि सलाह अभी डॉक्टर अभी अभी ऑब्जर्वेशन में रखे हुए हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म।
जब तक जो न्यूरोलॉजिस्ट विभाग के हेड हैं वो देख नहीं लेते हैं, उनकी स्थिति का जायजा नहीं कर लेते हैं, जितनी जांच होनी है, रिपोर्ट्स आनी है, वो रिपोर्ट्स आने के बाद ही कोई अगला फैसला लिया जाएगा।
जी। हम्म, हम्म। चलिए, धन्यवाद आपका फिलहाल गगन, हमारे साथ जुड़ने के लिए, जानकारी देने के लिए।